तो आ गए गाइज आप लोग, जब यो यो honey Singh पाजी उस मुकाम पे थे, पीक पर थे, तब उनसे सब पाजी पाजी करके बात करते थे, उनकी रेस्पेक्ट करते थे, चाहे झूठ ही करते हो या फिर सच करते हो, लेकिन करते जरूर थे। लेकिन वही लोग अब बदल चुके हैं, हनी पाजी पर एक प्रोपोगेंडा स्टार्ट कर चुके हैं, हनी पाजी को बदनाम करने की कोशिश करते हैं, हनी सिंह पाजी के खिलाफ कुछ ऐसी बातें परोसते हैं कि लोगों का माइंड डाइवर्ट हो जाता है, उनके लिए वो हीन भावना रखने लग जाते हैं। तो ये तरह से एक प्रोपोगेंडा चल रहा है। तो बहुत बड़ी बात है कि हनी पाजी के साथ अभी स्ट्रगल टाइम में ये सब हो रहा है। हालांकि हनी पाजी के स्ट्रगल टाइम में नहीं मानता पर्सनली उनका फैन होने के नाते, बट लोग मानते हैं क्योंकि हनी पाजी के स्ट्रगल टाइम में यहाँ पर बहुत सारे आर्टिस्ट से बेटर है, तो मैं तो नहीं मानता, बट फिर भी उस जो उनका पास्ट था उनके मुकाबले अगर कंपेयर करते हैं तो फिर स्ट्रगल टाइम माना ही। पूरी बात क्या है? पूरी बात यह है कि Badshah ने यहाँ पर हनी पाजी को यहाँ पर पहले क्रेडिट वाली सीन की बात की थी, क्रेडिट नहीं मिलता था ये वो करके, लेकिन अब क्रेडिट वाली बात उन्होंने नहीं की है और अब उन्होंने बात की अनरिलीज्ड ट्रैक के बारे में, लेकिन वो अपनी बातों में खुद फंस गए। पहले आप एक छोटी सी क्लिप देखिए।
अलग होने का रीज़न मेन ये था कि यार जो हम लिख रहे हैं, जो हम बना रहे हैं, वो ज़्यादा निकल ही नहीं रहे हैं बाहर।
हाँ यार, मतलब हम इतना कुछ कर रहे हैं, है ना, एंड ठीक है आप अपना करियर बना रहे हो, आप हमारे बारे में भी तो सोचो।
अजी लंड मेरा।
इतने गाने तो जो हमने रिकॉर्ड किए थे Mafia Mundeer के टाइम, वो रिकॉर्ड वो रिलीज ही नहीं हुए ना, होने भी नहीं चाहिए, एनी
नहीं हो पा रही यार, नहीं हो पा रही यार।
होने भी नहीं चाहिए। एनी।
तो Badshah भाई यहाँ पर पब्लिक है बहुत ही होशियार है, अब बेवकूफ़ नहीं है, आपकी हर बातों को या फिर आपके हर लफ्ज़ों को वो पकड़ लेती है। आपने पहले क्या बोला था और अब क्या बोल रहे हो। आपने पहले बोला था कि अच्छी बातें नहीं हुए, होने भी नहीं चाहिए, और अब बोल रहे हैं कि यार हुए नहीं, मुझे मौका नहीं मिला वगैरह वगैरह। तो भाई कम से कम आप अपनी एक बात पर यहाँ पर कायम रहिए, स्टैंड लीजिए कि मुझे इस बात को ही परफेक्ट रखना है, इस बात पर ही कंटिन्यू रहना है। आप किसी इंटरव्यू में क्या बोलते हैं, किसी इंटरव्यू में क्या बोलते हैं, इसलिए आप अपनी बातों में ही फंस जाते हो। साथ ही बात करते हैं Emiway Bantai की, जो किंग ऑफ स्ट्रीट, उनका जो स्टोरी I motivational type की थी, बहुत ही कमाल की है, बहुत ही बवाल की है, बट वो ट्रेंडिंग में नहीं गई इस बार। तो लोग यहाँ पर Emiway Bantai को ट्रोल कर रहे हैं कि भाई देखो अब तेरा भी टाइम खत्म हो चुका है, तेरा चैनल डीड हो चुका है, तेरा जो ये वीडियो आया वो ट्रेंड में भी नहीं गया, यहाँ पर यहाँ पर इस पर वन मिलियन व्यूज भी नहीं हुए। तो भाई ये सिंपल सी बात है यार, देखा जाए ना तो वो वीडियो एक मोटिवेशनल वीडियो हर आर्टिस्ट के लिए, और वो बहुत बड़ी बात है। उन्होंने एक मोटिवेशनल वीडियो बनाया है जो उससे इंस्पायर हो सकते हैं कोई भी आर्टिस्ट, जो अंडरग्राउंड आर्टिस्ट है, जो नए आर्टिस्ट है। तो भाई Emiway Bantai को यहाँ पर इन सब चीज़ों की जरूरत नहीं, वो बंदा जिस दिन आएगा सीन में फाड़ के रख देगा, वो किंग है, हिप हॉप किंग में उस बंदे को मानता हूँ, और भाई वो बंदा परफेक्ट है। इंडियाज गॉट टैलेंट ने चाहे उसको रिजेक्ट कर दिया, लेकिन लोगों को दिलों ने यहाँ पर उनको एक्सेप्ट किया है। तो भाई किंग यहाँ पर जो Emiway Bantai है वो है भाई, उनको कोई टक्कर नहीं दे सकता। और डिस के मामले में तो भाई ना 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 नाम ही मतलब डिस के मामले में। बाकी Emiway Bantai एक ऐसा बंदा है कि सबको पहल देता है और सही बात पे पहलता है, चाहे फिर वो कोई भी क्यों ना हो, उसके सबके साथ बीफ हो रखी है। और Emiway Bantai की कुछ एक ऐसी खासियत है कि वो हर चीज़ को फैक्ट के साथ पहलता है, तो वो अच्छी लगती है, पसंद आती है। बाकी आप बोल रहे हो ये ट्रेंड में नहीं गया, वो नहीं गया, तो छोटी मोटी बात है भाई, कभी ऊपर नीचे चलता ही रहता है। एनालाइज कोई भी वीडियोस होता है, चाहे यूट्यूबर हो आर्टिस्ट हो, वो कभी परफेक्ट नहीं होता है, जरूरी नहीं वो एक से बढ़कर ऊपर ही जाए, वो ऊपर नीचे चलता ही रहता है। साथ ही यहाँ पर लियो ग्रे, साथ ही आप लियो ग्रेवाल भाई को तो आप जानते होंगे, यहाँ पर ब्रेकअप पार्टी वाले, और बहुत लेजेंड बंदे हैं, बहुत पुराने बंदे हैं, बहुत ही मल्टी टैलेंटेड आर्टिस्ट है और उनका गाना आएगा यहाँ पर बेला के साथ। तो भाई बेला भी बहुत यूनिक आर्टिस्ट है यार, टैलेंटेड आर्टिस्ट है। उसके गाने जाकर सुनोगे तो बहुत कमाल के गाने बनाता है यार, यूनिकनेस होती है उसके गाने में। तो जब लियो ग्रेवाल एक्स बेला होगा तो कौन सा प्रोडक्ट बन के आएगा, वो बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। मतलब बिल्कुल यूनिकनेस प्रोडक्ट बनकर हमारे सामने आएगा और लोगों को वो पसंद भी आएगा। और ये चीज़ खुद बेला ने बोली है, बेला ने ये बोला है। पहले आप छोटी सी क्लिप देखिए।
मेरे अभी बहुत से कोलैब आने पेंडिंग है, लेकिन तुम लोग ऑलरेडी बहुत हाइप्ड हो, तो तुम लोग को एक और चीज़ बता देता हूँ। मेरा एक और बहुत बड़ा कोलैब है विद, आज मैंने ब्रेकअप की पार्टी रख ली है, सुबह से एक बोतल दारू भी पी ली है। You guessed it right, it's with Leo Grewal पाजी। और मैंने उनको वोकल्स भेज दिए है, रॉ साउंड सब कुछ भेज दिया है। गाना कब ड्रॉप होगा इसका भी कोई आइडिया नहीं है, लेकिन जब भी ड्रॉप होगा it's a banger, it's a hit, बहुत बड़ा हिट है। I am coming, I am coming.
इनका कोलेब हमें बहुत जल्द देखने को मिलेगा, जिसके लिए बहुत एक्साइटमेंट है। और लियो भाई के तो हम फैन हैं, लेकिन जब ये कोलेब आएगा तो देखते हैं कैसा प्रोडक्ट निकल कर आता है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड एक और चीज़ कि आशु एक्सटेंड भाई का यहाँ पर न्यू वीडियो आया, उसका मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, तो भाई के गाने को जाकर जरूर विजिट करना। साथ ही मेरा एक नया चैनल है जिसपे मैंने वीडियोस डाले हैं, educational वीडियोस डालता हूँ, धार्मिक वीडियोस डालता हूँ और बिल्कुल यूनिक वीडियो डालता हूँ। वो चैनल मैंने क्रिएट किया है, उसमें शॉर्ट वीडियो डालता हूँ, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। आप चाहो तो यहाँ पर प्यार दे सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you Jain and जय भारत।